तो आज मैं बहुत अच्छा है जो मैंने बनाई रखा इसे क्या होता है एक तो हमारे बाल बहुत जब जब फलफी लगते हैं और आपके बालों में बहुत अच्छा वाल्यूम आता है अधर दिंग कि आपके बाल काफी अच्छे भी लगते हैं और यह डीसेंड भी लगता है या आप कभी जैसे आपको अपको टाइप करना है तो मैसी जूड़े से अच्छा बनाए बहुत अच्छा बना पाएंगे बहुत ही अच्छा आपके लॉंग है शौट है आप हर तरह क वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर आपने मैं चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फर्स्ट आप हो सब्सक्राइब तो माई चैनल और प्रस दा बैल आइकन ताकि जितने भी मेरे लेटेस्ट अपकमिंग वीडियो से हैं उसकी आपको नोटिफिकेशन मिलने है अब हम इसे रबर से टाइब कर देंगे पोनी को टाइटली अब हम पोनी को आगी की तरफ करते हुए हम क्लैचर टक कर देंगे टाइटली जह हमने रबर लगाया है उससे थोड़ा सा उपर हम क्लैचर लगा देंगे और पोनी को पीछे करेंगे अब और हम पोनी को पीछे करते हुए बालों को स्मूध कर लेंगे ताकि हमारे बालों में नौस ना हो बालों को अच्छे से हाथ से स्मूध करेंगे और अब जो लास्ट के टिप बाल है उसे थोड़े से हम उपर हम लगाएंगे रबर रबर से हम secure कर देंगे जितनी मैं कर रही हूँ थोड़ा सा उपर उतना ही आपको बालों को रबर से अच्छे से tie आप करना है अब बालों को अंदर की तरफ फोल्ड करते वे हाथों से बालों को smooth कर लेंगे ताकि बाल कहीं से निकले ना हो इक्वेल परफेक्ट हो बाल हमारे और हम लास्ट के एंड को जूडा पिंस से सिक्यूर कर देंगे So guys आप देख सकता है मेरा कितना अच्छा जूडा बनाया है सब्सक्राइब अच्छा लग रहा है में जूड़ा प्रण्ड यह मैंने बनाया हुआ आप देख सकते हैं कितना ऐसे लगा है कि मेने कितने हैवी बाल है और कितना सुंदर लग रहा है तो आप हमेशा बना सकते हैं सिर्फ ट्लैट्र से बना सकते हैं है स्टाइल यह बहुत इजी है और इसके बाद आप जो जूड़ा पीन आती यू पीन बोलते हैं उससे आप से ग्योर कर लीजिए तो आपको आपको आज का वीडियो पसन आया हो कि पूलबा बाई